नमस्कार दोस्तों, मैं हूं soniya Chetan kanoongo और बच्चों के एग्ज़ाम्स आने वाले हैं। काफ़ी सारे पेरेंट्स जो हैं वो बड़े टेंशन में हैं, बच्चों के किस तरीके से मैनेज करें, किस तरीके से उनके एग्ज़ाम का टाइम टेबल बनाएं, उनके खाना पीना, सर्दी जुकाम, एटमॉस्फेयर, स्कूल्स और न जाने कितनी प्रॉब्लम्स को लेकर के वो टेंशन में हैं। खास करके ममाज, because बच्चों की ज़्यादातर रिस्पॉन्सिबिलिटी जो होती है वो मम्मा के ऊपर होती है और मम्मा जो है वो इन इन सब चीज़ों की वजह से अपने डेली रूटीन को बहुत मिसमैनेज कर लेती हैं। वेल, इतना टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आज हम इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं, लेकिन ये टॉपिक शुरू करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगी सारी ममाज से, सारी आ, सारे पेरेंट्स से कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए, नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे। Let's start with this topic कि एग्ज़ाम टाइम में बच्चों का ख़ास ख्याल हम लोग कैसे रख सकते हैं। तो एग्ज़ाम के समय पर बच्चों का जो दिमाग होता है ना, उस पर ज़्यादा जोर पड़ता है, तो ऑब्वियस सी बात है हमें उनके दिमाग का ख्याल रखना होगा। हेल्दी चीज़ें जो हैं उनके दिमाग तक पहुंचानी होंगी, उनके दिमाग को थोड़ा शांत रखना होगा, कंसंट्रेशन लेवल उनका बढ़ाना होगा। ऐसे में परीक्षा की टेंशन से दूर रखने के लिए बच्चों को सबसे पहले सुबह जल्दी उठने की आदत लगा दीजिए। जी हाँ, जितना जल्दी सुबह बच्चे उठेंगे उतना रिफ़्रेश वो महसूस करेंगे। सुबह उठकर थोड़ा सा मेडिटेशन करवाइए। वो पेरेंट्स को फॉलो करते हैं, अगर पेरेंट्स जल्दी उठेंगे, वो मेडिटेशन करेंगे तो बच्चे भी फॉलो करेंगे, ठीक है। एग्ज़ाम टाइम आते ही बच्चों को लेकर के पेरेंट्स की जो दिल की धड़कनें बढ़ जाती हैं वो इस मेडिटेशन से थोड़ा सा कम हो जाएंगी। और दूसरी बात, जिन पेरेंट्स को आपस में लड़ाई झगड़े करने में सुकून ज़्यादा मिलता है, कुछ टाइम के लिए उसे थोड़ा सा लॉक कर दीजिए किसी कमरे में, ठीक है, ताकि हस्बैंड वाइफ के बीच में भी थोड़ी सी शांति रहेगी, प्यार रहेगा और उसका जो पॉजिटिव इफेक्ट है ना वो आपके बच्चों पर पड़ेगा। घर का माहौल खुशनुमा होगा, बच्चे खुश होंगे, पॉजिटिव एनर्जी वर्क करेगी और बच्चों के एग्ज़ाम्स जो हैं वो ऑटोमेटिकली पॉजिटिव तरीके से अच्छे होंगे। तो बच्चों को हमेशा से सही टाइम पर पढ़ने की आदत लगाएं। पढ़ाई में ब्रेक लेना भी ज़रूरी है, एक साथ लगा करके डॉक्टर की पढ़ाई तो नहीं कर रहे ना वो अभी, ठीक है। बिना ब्रेक के लगातार पढ़ते रहने से क्या होता है ना, टेंशन हो जाती है, एनजाइटी हो जाती है। एग्ज़ाम टाइम में बच्चा चीज़ों को भूलने लगता है, क्योंकि हमारा जो माइंड होता है ना, किसी भी चीज़ को याद रखने के लिए, रिवाइज़ करने के लिए उसे टाइम लगता है।
एक साथ उसको आप भरते जाएँगे, भरते जाएँगे, भरते जाएँगे तो वो क्या होगा, फुल हो जाएगा और आपको जो है वो नेगेटिव इम्पैक्ट देना स्टार्ट कर देगा। तो बेटर है कि ब्रेन को भी थोड़ा सा रिलैक्स होने की ज़रूरत है, बच्चों को समझाएँ आइंस्टीन हमें नहीं बनना है, लेकिन हमें इस तरीके से पढ़ाई करनी है कि आपके फिजिकल बॉडी और आपकी मेंटल बॉडी को वो अफेक्ट ना करे, ठीक है। तो सबसे पहले खुद टेंशन फ्री रहिए तो बच्चे अपने आप टेंशन फ्री हो जाएँगे। बच्चों की हेल्प करने के लिए 24 आवर्स रेडी रहना होगा आपको। तो इसके लिए आपको भी थोड़ा सा तंदुरुस्त होने की ज़रूरत है, मेंटली फिट होने की ज़रूरत है, शांति की ज़रूरत है, खास करके कपल्स को, ओके। तो हमेशा से उससे पूछते रहें, अपने बच्चों से पूछते रहें कि आपको उन, उनको आपकी हेल्प की ज़रूरत है। अ, किसी चीज़ में कोई टॉपिक समझने में या फिर कोई ट्यूशन लगाने में, किसी ट्यूटर के साथ बात करने में, स्कूल्स में बात करने में किसी तरह की कोई भी प्रॉब्लम है तो वो अपने पेरेंट्स से आकर के डिस्कस कर सकता है या फिर कर सकती है। और एक बात, ये जो मम्मा लोग मम्मा लोग होती हैं, पापा लोगों का तो खैर इतना इंटरफेयर होता नहीं है, लेकिन जो मम्मा लोग होती हैं ना वो अपने बच्चों पर थोड़ा सा प्रेशर कम डालें कि भैया तुमको 99% ही लाना है, तुम्हारी क्लास में फर्स्ट कौन आता है, तुम्हें आगे रहना है उससे। ऐसा दबाव बच्चे पर मत डालिए, वो पढ़ाई करने के लिए नहीं पढ़ेगा, वो फर्स्ट आने के लिए पढ़ेगा, और वो एक अच्छी चीज़ नहीं होती है। क्यों? क्योंकि आप जो होते हैं वो बच्चों पर अननेसेसरी वो प्रेशर डालते हैं जिन्हें वो बच्चा एक एंजाइटी के रूप में लेता है, वो पढ़ाई को पढ़ाई के रूप में नहीं लेता। मेरी मम्मा को मुझे फर्स्ट आकर के दिखाना है, मुझे 99 मार्क्स लेकर के आने हैं, मुझे टॉपर बनना है, मुझे स्कूल टॉपर बनना है, सबकी नज़रों में मुझे मेरा नाम करना है, इसलिए मुझे पढ़ना है। No, this is the wrong way of study. No, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपके बच्चों को रिलैक्स होकर पढ़ाएँ, ठीक है, कम मार्क्स भी हो आ गए तो क्या प्रॉब्लम है भाई, दोबारा मेहनत कर लेंगे, ठीक है। और एक बात, एक्चुअली क्या होता है ना, जब एग्ज़ाम्स टाइम आते हैं तो पेरेंट्स का प्रेशर रहता है, स्कूल का प्रेशर रहता है, मार्क्स का प्रेशर रहता है और न जाने कितने प्रेशर रहते हैं। कुकर, प्रेशर कुकर की तरह बच्चे का जो दिमाग होता है ना वो फटने लगता है। तो ऐसे में आपको भी प्रेशर कुकर नहीं बनना है, थोड़ा सा अपने ऊपर कंट्रोल रखना है, प्यार से उन्हें समझाना है, क्योंकि प्यार एक ऐसी मेडिसिन है ना जो हर एक चीज़ पर वर्क करती है और पॉजिटिव वर्क करती है। और एक बात, पेरेंट्स को आजकल अपने बच्चों को घर का काम करवाने की बहुत पड़ी रहती है। ये बहुत अच्छी बात है, ये एक अच्छा अनुशासन है कि बच्चों को घर का काम आना चाहिए, लेकिन थोड़े टाइम के लिए उन्हें छुट्टी दे दीजिए। बड़े बच्चे हैं, टेंथ के हैं, ट्वेल्थ के हैं, उनको इस वक्त सिर्फ पढ़ाई की ज़रूरत है। एक महीने बाद में आप उनसे डबल काम ले लीजिएगा घर का, लेकिन अब भी थोड़ा सा रिलैक्स करने दीजिए।
थोड़ा सा वो रिलैक्स होंगे, सिर्फ एग्ज़ाम पर अपना फोकस करेंगे, काम को थोड़ी देर के लिए साइड रख देंगे, तो उन्हें ऐसा लगेगा कि हमारा फोकस सिर्फ एक तरफ है, ठीक है। और पढ़ाई को लेकर के बच्चे के पीछे ना पड़ जाएं, पढ़ तू पढ़, पढ़ बैठ के पढ़, ऐसा नहीं करें। एक टाइम टेबल सेट करें कि वो बच्चा घड़ी देखे और उसे याद आए कि ये ये एक घंटा मुझे हिस्ट्री को देना है, ये एक घंटा मुझे इंग्लिश को देना है। वो खुद डिसाइड करे टाइम टेबल के हिसाब से कि मुझे कौन सा टाइम किसे देना है। टाइम टेबल बनाइए, बच्चा अपने आप उसे फॉलो करेगा। बार बार आप टाइम टेबल की तरह क्लॉक बनकर उसके पीछे मत पड़िए, ठीक है। एग्ज़ाम टाइम में भैया टीवी एकदम बंद हो गई है, बच्चा बिल्कुल टीवी नहीं देखेगा, नीचे खेलने नहीं जाएगा, सिर्फ पढ़ाई, बुक्स, बस ये, ऐसा मत कीजिए। उनके माइंड को थोड़ा सा रिलैक्स एंटरटेनमेंट की ज़रूरत होती है, थोड़ा सा दे दीजिए एक डोज उनको थोड़ा सा रिलैक्स होने के लिए। थोड़ी देर टीवी देख लेने दीजिए, थोड़ी देर नीचे खेल लेने दीजिए। एग्ज़ाम है, ओके, ओनली एग्ज़ाम है, this is the part of life. Exam को हवा बनाने की ज़रूरत नहीं है, उसे नॉर्मल तरीके से लीजिए ना। और बच्चों के सामने कभी भी यह जाहिर ना करें कि भैया उससे ज़्यादा हमको टेंशन है कि तुम्हारे मार्क्स कम आ गए तो क्या होगा, ठीक है। आप पॉजिटिव रहेंगे, बच्चा अपने आप पॉजिटिव रहेगा। तो अब यह तो बात हुई मम्मी पापा की, अब बात करेंगे स्टूडेंट्स की कि स्टूडेंट्स को ऐसे एंजाइटी से दूर रखने के लिए क्या करना चाहिए। सबसे पहली बात तो एग्ज़ाम को लेकर घबराना नहीं है, नॉर्मल तरीके से लें। घबराने पर कभी-कभी क्या होता है, आपने जितना भी पढ़ाई किया है ना, सब पर पानी फिर जाता है। कॉन्फिडेंट रखिए कि आपने जो याद किया है वही आएगा और आपको वो बहुत अच्छे से आता है। चीज़ों को, थ्योरीज को अपने इमेजिनेशंस में ढालने की कोशिश कीजिए, क्योंकि जो चीज़ हम अपने इमेजिनेशंस में ढालते हैं, देखते हैं ना, उन्हें भूलते नहीं हैं। रट्टा मारते हैं तो फिर याद कहाँ होना है। यदि आपको परीक्षा का डर सता रहा है तो अपने दोस्तों से, अपने पेरेंट्स से बात करें ना। उस डर को अंदर ही अंदर पलने ना दें, बाहर निकाल के फेंकिए, क्योंकि आपके एग्ज़ाम का सबसे बड़ा टेंशन का काम वही है। एग्ज़ाम को लेकर के अपना जो माइंड सेट है ना, उसे चेंज कर लीजिए कि यह आपकी ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा है, लेकिन ये अपनी पूरी लाइफ नहीं ना भैया। इतना सुनने को मिलता है कि उसने सुसाइड कर ली, उसने ऐसा कर लिया, वो ऊपर से कूद गई, उसने जहर खा लिया, उसने फलाना ढिमका। और यह सिर्फ किस लिए होता है? सिर्फ दो रीजंस की वजह से। एक तो पेरेंट्स का प्रेशर होता है और दूसरा होता है होड़, मतलब कॉपी करना, आगे निकलना, हमारा क्या होगा। अरे लाइफ थोड़ी ना ख़त्म हो गई, बहुत सारे एग्ज़ाम्स होते हैं लाइफ में देने के लिए, किसी ना किसी में तो निकल ही जाओगे।
पढ़ाई के लिए टाइम टेबल जैसा कि मैंने पहले बताया बना करके रखें, थोड़ा थोड़ा ब्रेक लें, माइंड को रिलैक्स करें। कौन सा सब्जेक्ट कब पढ़ना है, कब आपको पढ़ना इजी लगता है, कौन सा सब्जेक्ट सुबह पढ़ना चाहिए। मैथ्स जैसे सुबह सुबह मैथ पढ़ो, जो सब्जेक्ट बोरिंग लगता है उसे दोपहर में पढ़ लीजिए, ठीक है। इस तरीके का टाइम टेबल बनाइए, लगातार पढ़ते मत रहिए, बीच बीच में ब्रेक ले लीजिए। और एग्ज़ाम आने से एक महीने पहले आपका कोर्स जो है वो कंप्लीट हो जाना चाहिए। वो एक महीना आपको सिर्फ रिवीजन में देना है। अब ममाज की बारी है कि भाई एग्ज़ाम टाइम में आपको अपने बच्चों को क्या हेल्दी फूड खिलाना है, वो भी तो ध्यान रखना पड़ेगा ना। लेथार्जिक फूड खिलाओगे तो बच्चा सोता ही रहेगा, ठीक है। तो बच्चे के दिन की शुरुआत एक अच्छे से हेल्दी ब्रेकफास्ट से कीजिए और बच्चों को बताइए ज़्यादा स्लिम ट्रिम होने की ज़रूरत नहीं है, इस वक्त शरीर को और ब्रेन को खाने की ज़रूरत है और ब्रेकफास्ट हेल्दी होना बहुत ज़रूरी है। तो ठीक है, ऐसे में इस टाइम में कोशिश कीजिए आप ना अच्छा सा हलवा बना के दे सकती हैं उन्हें। वाइट ब्रेड की जगह फाइबर जैसे दलिया, पोहा। आजकल बच्चों के वैसे बहुत नाटक होते हैं, I can understand, but sandwich बना के दे दीजिए। पानी का बहुत ध्यान रखना है, गर्मी का मौसम शुरू हो चुका है और जिन स्टेट्स में गर्मी ज़्यादा पड़ती है वहाँ के पेरेंट्स को ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है कि पानी एटलीस्ट दो या तीन लीटर पानी आपकी बच्चे की बॉडी में जाना चाहिए। बोतल सामने रख दीजिए, बार बार क्लॉक की तरह पीछे पड़ी है एग्ज़ाम के नहीं, पानी पीने के। <laughs> बच्चों के लिए प्रोटीन भी बहुत ज़रूरी होता है इस वक्त। दाल दे सकती हैं, स्प्राउट्स दे सकती हैं, कच्चा पनीर खिला सकती हैं, दूध से बनी चीज़ें दे। और क्या ध्यान रख सकते हैं आप, कैलोरीज़ की जो मात्रा है ना वो थोड़ा सा कम कर दीजिए। जैसे जंक फूड कुछ दिनों के लिए अवॉइड कर दीजिए, वैसे तो हमेशा अवॉइड ही करना चाहिए। फ्राइड स्नैक्स को भी थोड़ा सा दूर रखिए, एनर्जी ड्रिंक को भी थोड़ा सा रिलैक्स करने दीजिए और अच्छी तरीके से पढ़ने के लिए फिजिकल और मेंटल एनर्जी को बूस्ट करते रहिए। और इन चीज़ों को बूस्ट करने के लिए आपके बच्चे की बॉडी को आयरन की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। जैसे जो लोग नॉन वेजिटेरियन हैं, रेड मीट खाते हैं, जो वेजिटेरियन हैं वो रागी खा सकते हैं। आयरन के लिए पालक सबसे अच्छा स्रोत होता है। साथ ही आप उन्हें होल ग्रेन दे सकते हैं, साबुत अनाज, अंडे, बादाम, यह भी उनकी डाइट में शामिल कीजिए। और जो लोग फ़िश खाते हैं और सोया सोया का भी आप अच्छे से ब्रेन पावर को इंक्रीज़ करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपका बच्चा लाइब्रेरी जाता है तो उसे टिफ़िन ज़रूर दें, जैसे उसमें फ्रूट्स रख दीजिए, ठीक है। और फाइबर के लिए आप उसको बीट रूट खिलाइए ना, बहुत बीट रूट भी बहुत अच्छा रहता है, फाइबर युक्त खाना खिलाइए, मिनरल्स का थोड़ा सा ध्यान रखिए। और एक और हम हमेशा से गलती करते हैं कि एक साथ ठूसने की कोशिश करते हैं बच्चों के पेट में, तो कोशिश कीजिए थोड़ा-थोड़ा, थोड़ा-थोड़ा खिलाएं, ठीक है। तीन चार बार खिला दीजिए, थोड़ा-थोड़ा खिलाइए। उससे क्या होगा, उनको नींद नहीं आएगी एग्ज़ाम टाइम में। ज़्यादा हम खाना ठूस लेते हैं ना तो हमें नींद आती है, ठीक है। और अगर आप बच्चों को स्नैक्स के रूप में समोसा, बर्गर, नमकीन, पिज़्ज़ा देते हैं तो बिल्कुल मना कर दीजिए, वैसे भी ये स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं होता। उसकी जगह आप उन्हें थोड़ा फ्राई करके काजू दे दीजिए, बादाम, पिस्ता, सूखा मेवा दे दीजिए। यह सारी चीज़ें भी अच्छी रहती हैं, फ़ायदेमंद रहती हैं। बच्चों के शरीर को हाइड्रेटेड रखने के लिए रस वाले फल खिलाइए, जैसे इस टाइम पर अंगूर आ रहे हैं, ग्रेप्स आ रहे हैं, उन्हें खिलाइए। तरबूज आएंगे अभी, तरबूज खिलाइए, खरबूज खिलाइए, स्ट्रॉबेरी, संतरा, ये सारे ऐसे फ्रूट्स होते हैं जिनमें पानी अच्छी मात्रा में होता है, तो आप इन्हें खिलाएंगे तो उनकी बॉडी के लिए पानी की जो प्रॉब्लम है ना वो थोड़ी ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। नियमित एक्सरसाइज करवाना भी काफ़ी अच्छा रहता है बच्चों के लिए, बॉडी मेंटेन रहती है, ठीक है। और हमेशा बच्चों के सामने पॉजिटिव रहिए। तो मेरी तरफ से उन सारे बच्चों को ऑल the best जो अपने एग्ज़ाम्स देने जा रहे हैं, टेंथ के एग्ज़ाम, ट्वेल्थ के एग्ज़ाम, और भी छोटे-छोटे बच्चे भी जो एग्ज़ाम्स देने जा रहे हैं, उन सबको मेरी तरफ से ऑल the best. और ये सारे टिप्स ज़रूर फॉलो कीजिए। अपने आसपास के अगर और भी बच्चे हैं तो उनके पेरेंट्स को भी आप ये वीडियो शेयर कर सकते हैं ताकि उन्हें अच्छे से गाइड मिल जाए। तो मेरी ये कोशिश अगर आपकी थोड़ा सा भी काम आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और मैं ऐसे ही वीडियोस आपको बना बना के देती रहूँगी। Thank you so much.